हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले ज़रा ये देखिए।
वो रोड है और रोड के ऊपर पानी है और पानी के ऊपर नाला है। तो इंजीनियर साहब जरा हमें बता दीजिए कि रोडवा का पानी नाला में कैसे जाएगा।
मतलब यार ऐसे नमूनों की कलाकारी देख के एक ही सवाल पूछना चाहता हूँ,
कौन है ये लोग?
वैसे भाई इंडिया में अपने ऐसे इंजीनियर बहुत कम ही मिलते हैं, लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है कि इस सीढ़ी पे चढ़े तो चढ़े कैसे। वैसे इन सीढ़ियों पे चढ़ने को आपको कोई तरीका पता है? नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वैसे आपके घर में भी काम चल रहा होगा तो किसी अच्छे मजदूर को बुला के काम करवाएं। सस्ता नशा करने वाले मजदूरों से ज़रूर दूर रहें, नहीं तो आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। जैसा कि आप इस क्लिप में देख पा रहे हैं कि एक सीनियर इंजीनियर काम कर रहा होता है, तभी पीछे से भैया जी हथौड़ी को चेंज कर देते हैं और जब भारी हथौड़ी टाइल पे पड़ती है तो टाइल की नानी याद आ जाती है। टाइल फूटने के बाद अब भैया जी कर भी क्या सकते हैं। और ये कारीगर जिस थाली में खा रहा है उसी थाली में छेदा भी कर रहा है, मतलब जिस सीढ़ी पे ये खड़ा है उसी को तोड़ भी रहा है।
A few moments later.
सीढ़ी गिरने के कगार पे आ जाती है तब भैया जी,
बेटा मौज कर दी, हाँ मौज कर दी, वाह बेटे वाह।
अगर आप कम जगह में बढ़िया घर बनवाना चाहते हैं तो मिलिए इस इंजीनियर से। इस इंजीनियर ने बहुत ही दिमाग लगाने के बाद एक ऐसा घर बना के तैयार कर दिया जिस पे चढ़ने का कोई रास्ता नहीं। वैसे आपको इस घर में जाने का रास्ता दिख रहा है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वैसे मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि आप टॉयलेट किस लिए उपयोग करते हैं, तो आप सीधे बताएंगे कि सुबह सुबह वहीं जाना पड़ता है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि टॉयलेट को किसी और चीज़ों के लिए उपयोग किया जा सकता है तो आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा। तो खुद देख लीजिए इस क्लिप में। मतलब भैया हमारे इंडिया में हर चीज़ पॉसिबल है, टॉयलेट पे खाना बनाना हो या फिर कुछ और। और इसे देखने के बाद मोदी जी दो शब्द कहेंगे।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
और वीडियो में यहाँ तक आ ही गए तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा लो यार, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। और आप हमें अगले वीडियो का सजेशन दे सकते हैं। और ये कमाल की वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। तो फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।